नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। क्यूबास न्यू सिंगल करेंसी के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। रिसेंटली एक न्यूज़ निकल के आ रही है। न्यूज़ ये निकल के आ रही है कि क्यूबा में दो प्रकार की करेंसी चलती थी और उसमें से एक करेंसी को बंद किया जा रहा है और जो दूसरे प्रकार की करेंसी थी, देखिए दो करेंसी थी, एक प्रकार की करेंसी को बंद किया जा रहा है, एक प्रकार की करेंसी चालू रहेगी और जो एक प्रकार की करेंसी चालू रहेगी उसका जो एक्सचेंज रेट था with respect to US dollar, अब वो डेली बेसिस पे चेंज होगा। तो ये न्यूज़ क्या है इसको डिटेल में देखेंगे, क्यूबा की लोकेशन को देखेंगे मैप में, क्यूबा में ये दो करेंसीज क्यों आई उसके बारे में बात करेंगे, क्यूबा और यूएस के बीच में क्या आइडियोलॉजिकल क्लैशेस हैं। आइडियोलॉजिकल कैसे क्लैशेस का मतलब ये हो गया कि क्यूबा एक socialist country, completely socialist country है। क्यूबा में हर चीज सरकार की कंट्रोल के अंदर है और ऑब्वियस सी बात है यूएस एक कैपिटलिस्ट कंट्री है, तो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस आ जाते हैं, उनको भी देखेंगे। क्या क्यूबा अभी के लिए यूएस डॉलर को इस्तेमाल कर रहा है, नहीं कर रहा है तो क्या पास्ट में किया है, इन सब चीजों को देखेंगे। ओल्ड करेंसी का क्या होगा, क्यूबन गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है और इससे जो एवरेज क्यूबन सिटीजन है उसकी लाइफ पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, इन सब चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। 25 सालों के बाद क्यूबा अपने डुअल करेंसी सिस्टम को खत्म कर रहा है और क्यूबन Convertible Pesos को एलिमिनेट कर रहा है। अगर बात की जाए क्यूबन Convertible Pesos की, देखिए 1994 से ही क्यूबन Convertible Pesos थोड़ा-थोड़ा इस्तेमाल हो रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं उसके साथ यूएस डॉलर भी इस्तेमाल हो रहा था। 2004 में यूएस डॉलर को बिल्कुल बंद कर दिया गया क्यूबा के अंदर। तो जब 2004 में यूएस डॉलर को बिल्कुल बंद कर दिया क्यूबा के अंदर, तो उसके बाद क्यूबन Convertible Pesos का इस्तेमाल बढ़ा, लेकिन 1994 से ही क्यूबन Convertible Pesos का थोड़ा बहुत इस्तेमाल किया जा रहा था। इसलिए अगर आप ओवरऑल टाइम फ्रेम को देखो तो लगभग 25 साल से ज्यादा हो चुके हैं, लगभग 26 साल हो चुके हैं इस करेंसी को क्यूबा में चलते हुए। बहुत स्पीड से 2004 के बाद चलिए, क्योंकि 2004 में यूएस डॉलर बंद कर दिए गए क्यूबा में। अब आप सोचोगे कि भाई एक कंट्री अगर उसके पास खुद की करेंसी है तो फिर वो यूएस डॉलर का इस्तेमाल क्यों कर रही है? आप समझिए बात को। 1 जनवरी से पहले, यानी ये 1 जनवरी 2021 से पहले तीन प्रकार की करेंसी सर्कुलेट कर रही थी क्यूबा के अंदर। एक थी क्यूबन पीसो, एक थी द Cuban Convertible Pesos और एक है यूएस डॉलर। अब ये जो क्यूबन Convertible Pesos है इसको एलिमिनेट किया जा रहा है और जितने लोगों के पास भी ये क्यूबन Convertible Pesos है उनके पास 6 महीने का टाइम है कि वो क्यूबन गवर्नमेंट के पास, क्यूबन गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंटेड अथॉरिटी के पास जाके अपने कन्वर्टिबल पीसे को क्यूबन पीसो में कन्वर्ट करवा सकते हैं।
तो तीन प्रकार की करेंसी क्यूबन पीसो, एक है Cuban Convertible Pesos, एक है यूएस डॉलर। Convertible पीसो को बैन कर दिया गया है और क्यूबन्स को छह महीने का समय दिया है कि जितने भी आपके पास Convertible Pesos हैं इनको क्यूबन पीसो में एक्सचेंज करवा लीजिए। और इसके लिए एक single CUP to USD rate निर्धारित किया गया है, यानी कन्वर्टिबल जो पीसो है यूएस कन्वर्टिबल, ये जो आपका Convertible Pesos है, अब एक बात और बता दूं आपको, ये जो Convertible Pesos है ना जिसको बैन किया गया है, इसकी जो वैल्यू थी ना वो एक यूएस डॉलर के बराबर थी। तो चाहे आप कह लीजिए कि एक Convertible Pesos क्यूबन पीसो में कितना होगा या एक यूएस डॉलर क्यूबन पीसो में कितना होगा, एक ही बात है। क्योंकि भाई अब तक ये जो Convertible Pesos नाम की करेंसी बनाई गई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, इसकी वैल्यू एक डॉलर के बराबर रखी गई थी, यानी एक Convertible Pesos बराबर एक डॉलर। अब ये भी जो चेंजेस निकल के आ रहे हैं इससे स्काई रॉकेटिंग इन्फ्लेशन आएगा, ऐसा बोला जा रहा है क्यूबा में। अब ये स्काई रॉकेटिंग जो इन्फ्लेशन आएगा वो इस करेंसी बैन की वजह से आएगा। ऐसा क्यों आएगा ये भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। साथ साथ क्यूबा की इकॉनमी ऑलरेडी खराब चल रही है दोस्तों, कोविड नाइनटीन फैला हुआ है तो इकॉनमी टैटर्स में, ऑलरेडी टूरिज्म कम हो चुका है, ट्रंप एरा के समय के इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस और लगे हुए हैं क्यूबा पे, तो जो अमेरिकन बिजनेस है वो क्यूबा में ऑपरेट बहुत मुश्किल से कर पा रहे हैं। क्यूबा के साथ पैसों का आदान प्रदान भी मुश्किल हो रहा है और अब तक दो डिफरेंट करेंसीज के साथ भी डील कर पाना बहुत मुश्किल था। ऑलरेडी क्यूबा एक ऐसी देश है, ऐसा देश है जहां पे बेसिक जो सामान है वो बड़ा मुश्किल से मिलता है, पूरी तरीके से वहां पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती है, फूड के साथ ऑलरेडी लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, बेसिक आइटम्स जैसे कि फूड, ब्रेड के लिए वहां पे लाइनें लगती हैं बड़ी-बड़ी। तो कुल मिला के क्यूबा ऑलरेडी आप कह सकते हो कि फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहा था और अब उसकी फाइनेंशियल क्राइसिस और बढ़ती हुई नजर आ रही है इस करेंसी बैन के बाद। तो जिसके जिसके पास भी Convertible Pesos हैं वो सरकार के पास जाके उसको क्यूबन पीसो में बदलवा सकते हैं। एक Convertible Pesos अगर आप क्यूबन सरकार को दोगे तो क्यूबन सरकार आपको चौबीस पीसो देगी। देखिए ये सीयूपी और सीयूसी में फर्क मत करिएगा, समझिएगा। सीयूपी ये क्यूबन पीसो है, एक क्यूबन पीसो की जो वैल्यू होती है ना वो लगभग पॉइंट जीरो फोर टू डॉलर के बराबर होती है। आप सिंपल समझ सकते हो कि देखिए चौबीस सीयूपी अगर एक डॉलर है तो एक सीयूपी बराबर हो जाएगा एक बटे चौबीस डॉलर, एक बटे चौबीस डॉलर हो जाएगा zero point four one six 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 US dollar, यानी आप कह सकते हो लमसम point zero four two US dollar. तो भैया एक Convertible Pesos अब अगर आप जाके ये क्यूबन सरकार को दोगे तो क्यूबन सरकार उसके बदले कितने देगा, आपको चौबीस पीसो देगा। ओके, क्योंकि चाहे आप यूएस डॉलर बोल लीजिए चाहे Convertible Pesos बोल लीजिए, दोनों की वैल्यू एक थी। तो एक Convertible Pesos दीजिए तो भी आपको चौबीस सीयूपी मिलेंगे, क्यूबन पीसो मिलेंगे। एक यूएस डॉलर दीजिए तो भी आपको चौबीस पीसो मिलेंगे।
ठीक है भाई, क्यूबा की बात कर लेते हैं थोड़ी ज्योग्राफिकली। अभी भी आपको ये न्यूज़ समझ में नहीं आई, आगे समझ में आ जाएगी, बहुत कुछ बताना बाकी है। तो इसको बोला था Republic of Cuba, islands of Cuba है इसमें, आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा क्यूबा इधर नजर आ रहा है। कैपिटल है हवाना, ये यहाँ पे है क्यूबा। ठीक है भाई, नॉर्थ में आपको यूनाइटेड स्टेट्स दिख रहा है। ओके, पहले तो बात देखिए समुंदर कौन कौन से हैं, तो क्यूबा के बिल्कुल वेस्ट में गल्फ ऑफ मैक्सिको नजर आ रहा है, साउथ में कैरेबियन सी नजर आ रहा है, नॉर्थ में कह लीजिए नॉर्थ ईस्ट में कह लीजिए अटलांटिक ओशन नजर आ रहा है। तो क्यूबा एक ऐसी जगह है जहां पे Atlantic Ocean, Gulf of Mexico, Caribbean Sea तीनों मिल रहे हैं। एक चीज। दूसरी बात, अगर आसपास देखो आप तो ये युकाटन पेनिनसुला मैक्सिको का, ये है युकाटन पेनिनसुला मैक्सिको का दोस्तों। यहाँ पे इस जगह पे युकाटन पेनिनसुला मैक्सिको का, और बिल्कुल एक पॉइंट है यहाँ पे जहां पे है आपका कैनकन नाम का एक शहर। आप बोलोगे कैनकन नाम का शहर कहाँ है, तो कैनकन नाम का शहर समवेयर यहाँ पे है मैक्सिको में। इस कैनकन नाम के शहर में 2010 में एक एनवायरमेंटल मीट हुई थी जहां पे कंट्रीज के ऊपर ये बोला गया था कि भाई अपने एमिशंस को थोड़ा कम करिए, ग्लोबल वार्मिंग को कम करिए, इसलिए कैनकन नाम का शहर अक्सर कर एनवायरमेंटल एग्रीमेंट्स में उसकी बात की जाती है। तो ये जो भाई युकाटन पेनिनसुला है ये बिल्कुल इसके वेस्ट में है। अगर आप नॉर्थ में देखिए तो भाई यूएस स्टेट ऑफ फ्लोरिडा है नॉर्थ में, यहाँ पे आपको बहामास नजर आ रहे हैं फैले हुए। ठीक है भाई, साउथ में आपको जमैका नजर आ रहा है, केमन आइलैंड है साउथ में इसके। हवाना इसकी लार्जेस्ट सिटी और कैपिटल है। अगर ये पूरा का पूरा क्यूबा है तो यहाँ हवाना है, यहाँ पे भी आपको हवाना नजर आ रहा है। ये बेसिक इंफॉर्मेशन है क्यूबा के बारे में। तो जो क्यूबन पीसो है, मतलब वो करेंसी जो कि अभी रहने वाली है, जो अभी करेंसी एलिमिनेट हुई है, हटाई गई है, उसके अलावा जो करेंसी अभी रहने वाली है उसको आप क्यूबन पीसो बोल सकते हो, CUP बोल सकते हो। ये आइलैंड की करेंसी है ऑफिशियल, और इसको पोस्ट रेवोल्यूशन के जो सेंट्रल बैंक था क्यूबा का, उसके प्रेसिडेंट साहब, पहले प्रेसिडेंट साहब अर्नेस्टो चे गुआरा ने इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, आप देखिए यूनाइटेड स्टेट्स ने क्यूबा के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए। जब यूनाइटेड स्टेट्स ने क्यूबा के ऊपर सैंक्शन लगा दिए तो क्यूबा की इकोनॉमिक पॉलिसी बिल्कुल ही फेल होने लगी। क्यूबा एक तरीके से इंटरनेशनली आइसोलेट हो गई। और जब एक कंट्री पूरी तरीके से आइसोलेट हो जाती है, उसके ट्रेड और बिजनेसेस दूसरे कंट्रीज पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, तो उस कंट्री की जो करेंसी होती है ना वो भी डिवैल्यू हो जाती है। ये जो क्यूबन पैसों थे ना, ये कौड़ियों के भाव आ गई मार्केट में। क्यूबन पैसों में इतना ज्यादा इन्फ्लेशन आने लगा, ये जो डोमेस्टिक करेंसी थी क्यूबन पैसों CUP, ये पूरी तरीके से अनस्टेबल होने लगी, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ने लगा और क्यूबा के लोगों को ही क्यूबन पैसों पे भरोसा होना बंद हो गया। समझ गए बात को? तो क्यूबन पैसों के ऊपर अगर क्यूबा के लोगों को भरोसा ही नहीं है तो क्या मतलब है?
अब यहाँ पे अगर लोग कोई दूसरी करेंसी अनऑफिशियली यूज करने लगे तो एक प्रकार का ब्लैक मार्केट फैल जाएगा, जिससे नेशनल इकोनॉमी में फर्क पड़ेगा। क्योंकि देखिए नेशनल इकोनॉमी में कैसे फर्क पड़ेगा, इकोनॉमी को रेगुलेटेड रखना जरूरी है दोस्तों, और रेगुलेशन कौन करता है? सरकार करती है। अगर एक पैरेलल करेंसी आप चला देते हो तो उस करेंसी में अगर ऑफिशियल इंटरवेंशन नहीं है, सरकार का ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, तो एक नई प्रकार की ब्लैक इकोनॉमी चलने लगेगी जिसके ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं होगा सरकार का। यहां पे होता क्या है कि जब भी कंट्रीज इस डिलेमा में आती हैं कि इकोनॉमिक एनवायरनमेंट की वजह से उनकी जो खुद की करेंसी है उसकी कोई वैल्यू नहीं बच रही है, तो कुछ समय के लिए वो जो कंट्रीज है वो किसी और करेंसी को इस्तेमाल करने लगती है। क्यूबा ने भी यही किया। क्यूबा ने सोचा कि भाई चलो हमारी ये जो क्यूबन पीसो है ये नहीं चल रही है, तो कुछ समय के लिए हम लोग यूएस डॉलर को ऑफिशियली इस्तेमाल करने लगते हैं। इस प्रोसेस को डॉलराइजेशन भी कहा जाता है। मतलब आपके पास खुद की करेंसी है बट आपको अपनी खुद की करेंसी पे ही डाउट आ रहा है, वो खुद इतना फ्लक्चुएट कर रही है, तो आपने दूसरे देश की करेंसी को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, आपने यूएस डॉलर को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब वैसे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, दुनिया भर की कंट्रीज दूसरी कंट्री की करेंसी को इस्तेमाल कर सकती हैं। बट आप समझिए दोस्तों, आरबीआई का इंडियन रुपी के ऊपर कंट्रोल है। मान लीजिए कल की डेट में इंडियन रुपी को छोड़ के इंडिया में यूएस डॉलर नाम की करेंसी चलने लगे, तो क्या यूएस डॉलर, डॉलर इंडिया का सेंट्रल बैंक इशू करता है? नहीं, यूएस डॉलर तो यूएस का फेडरल रिजर्व इशू करता है। तो भाई अगर इंडिया में यूएस डॉलर सर्कुलेट होने लगे और इंडियन रुपीस खत्म हो गया मान लीजिए हाइपोथेटिकली, तो क्या आरबीआई का और हमारी सरकार का पूरी तरीके से मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर कंट्रोल होगा? नहीं होगा। क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर कंट्रोल अगर आपका है तो आप पैसे के सप्लाई को और अवेलेबिलिटी को मार्केट में बढ़ा घटा सकते हो, और मार्केट में बढ़ाने घटाने के चलते आप उसके इन्फ्लेशन को कम ज्यादा कर सकते हो। समझ गए बात को? तो जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है उसमें क्या होता है कि भाई पैसे की लिक्विडिटी को आप सिस्टम में या तो बढ़ा रहे हो या घटा रहे हो। अगर आप बढ़ा रहे हो तो इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ रही है, अगर आप घटा रहे हो तो इकोनॉमिक एक्टिविटी थोड़ा स्लो डाउन करके आप इन्फ्लेशन कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो। बट क्यूबा के साथ प्रॉब्लम क्या हुई, क्यूबा ने यूएस डॉलर को जब इस्तेमाल करना शुरू किया तो क्यूबा का कोई कंट्रोल तो है नहीं यूएस डॉलर के इश्यू पे, तो अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर से क्यूबा का कंट्रोल छूटने लगा। समझ गए बात को? तो अब एक प्रॉब्लम आ गई यहाँ पे। प्रॉब्लम क्या है, एक तरीके का डिलेमा है। एक तरफ डिलेमा क्या है कि पूरी तरीके से क्यूबन पीसो इस्तेमाल करते हैं, बट क्यूबन पीसो इस्तेमाल करने से कुछ होने वाला नहीं है, लोगों का खुद भरोसा नहीं है क्यूबन पीसो पे। दूसरा तरीका क्या है कि क्यूबन पीसो हटा दो, आप डॉलर इस्तेमाल करो। अभी आप डॉलर इस्तेमाल करोगे तो आपकी खुद की कोई करेंसी नहीं है, तो आपका कोई कंट्रोल ही नहीं रहेगा अपनी मॉनेटरी पॉलिसी पे। तीसरा ऑप्शन क्या है कि आप क्यूबन पीसा भी इस्तेमाल करो, आप डॉलर भी इस्तेमाल करो। यही किया क्यूबा ने। 1993 में आप देखिए कि यूएस डॉलर को क्यूबन पीसो के साथ लीगलाइज कर दिया गया क्यूबा में। तो अब क्यूबा में दो करेंसीज हो गई ऑफिशियली, एक थी क्यूबन पीसो और एक थी आपकी यूएस डॉलर। अब दो करेंसी इस्तेमाल होने लगी थी, एक डोमेस्टिक करेंसी थी और एक आपकी फॉरेन करेंसी थी।
ओके, अब देखिए क्यूबा में हमेशा यूएस डॉलर लीगलाइज नहीं रहे, कभी-कभी यूएस डॉलर लीगलाइज रहे, कभी-कभी नहीं रहे। जैसे कि फॉर एग्जांपल 1993 में यूएस डॉलर को क्यूबा में लीगलाइज कर दिया गया। तो उसके बाद क्या हुआ कि भाई क्यूबा में लोग चीजों को खरीदने के लिए यूएस डॉलर से पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन 2004 में यूएस डॉलर को फिर से बैन कर दिया गया क्यूबा में। तो क्यूबा में 1993 में लीगलाइज हुआ, फिर 2004 में यूएस डॉलर को बैन किया गया, फिर बाद में यूएस डॉलर को अप्लाई किया गया। तो आप समझिए यहां पे ये जो क्यूबा की सरकार थी ये डॉलर को एक्चुअली में चलाना नहीं चाहती थी उनके देश में, लेकिन उनकी मजबूरी थी, क्यूबन पीसों में इतनी दम नहीं थी। तो यहां पे सरकार ने सोचा कि यार एक डोमेस्टिक और एक फॉरेन करेंसी के साथ साथ क्या कोई तीसरा ऑप्शन जोड़ा जा सकता है? तो भाई तीसरा ऑप्शन जोड़ा गया और उस तीसरे ऑप्शन के लिए इंट्रोड्यूस किया गया क्या? सीयूसी, कन्वर्टिबल, है ना, Cuban convertible peso, convertible peso. यहां पे आप देखिए कन्वर्टिबल पीसो थोड़ा थोड़ा 1994 से इस्तेमाल हो रहा था, लेकिन 2004 में इसको प्रोएक्टिवली इस्तेमाल किया जाने लगा। तो एक तो था क्यूबन पीसो, एक था, था US dollars, Cuban peso US dollars. इसके अलावा यहां पे सीयूसी इलाके यानी कन्वर्टिबल पीसो इलाके एक आप कह सकते हो कि मास्टर स्ट्रोक खेलने की कोशिश की क्यूबा की सरकार ने। क्योंकि ये जो क्यूबन पीसो है, क्यूबन कन्वर्टिबल पीसो है ना, इसके ऊपर क्यूबन सरकार का जोर था। और यहां पे क्यूबा की सरकार क्या बोल रही है कि एक कन्वर्टिबल क्यूबन पीसो एक यूएस डॉलर के बराबर होगा। मतलब कोई भी मार्केट रेसेस के बेस, मार्केट फैक्टर्स के बेसिस पे कन्व-, ये कन्वर्जन डिसाइड नहीं होंगे। क्योंकि क्यूबा एक सेंट्रली कंट्रोल्ड सोशलिस्ट कंट्री है, तो वहां पे करेंसी के एक्सचेंज रेट को वो तय कर सकते हैं। तो ये जो करेंसी थी आपकी कन्वर्टिबल पीसो, इसका एक कन्वर्टिबल पीसो एक डॉलर के बराबर रखा गया। अभी के लिए अब ये जो कन्वर्टिबल पीसो बैन किया गया है, इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। पहले क्या होता था नॉर्मल केसेस में कि अगर आपके पास एक कन्वर्टिबल पीसो है और अगर उसको आप बेचते हो तो आपको 25 क्यूबन पीसो मिल जाएंगे। लेकिन अब सरकार ने जब ये बोला है कि हम कन्वर्टिबल पीसो को खत्म कर रहे हैं, तो जब हम कन्वर्टिबल पीसो को खत्म कर रहे हैं, आप हमारे पास आके कन्वर्टिबल पीसो दे दो, हम आपको 24 क्यूबन पीसो दे देंगे। अब प्रॉब्लम हो गई लोगों के लिए। लोग यहाँ पे बहुत सारे ये बोल रहे हैं कि भाई जब हम काम कर रहे थे इतने सालों से, तब हमको कभी-कभी जो पेमेंट मिलती थी वो कन्वर्टिबल पीसो मिलती थी। उस समय पे एक कन्वर्टिबल पीसो की वैल्यू थी 25 क्यूबन पीसो, तो हमने कमाए तो 25 क्यूबन पीसो के हिसाब से, लेकिन जब ये क्यूबन पीसो हम आपको देंगे तब आप हमें 24 ही क्यूबन पीसो दोगे। तो जब हमने एक कन्वर्टेबल पीसो बनाया था उस समय पे एक कन्वर्टेबल पीसो की वैल्यू थी 25 क्यूबन पीसो, लेकिन अब हम वो एक कन्वर्टेबल पीसो अगर आपको वापस देते हैं तो आप हमको 24 ही पीसो दे रहे हो, तो हमारी तो जिंदगी भर की मेहनत का नुकसान हुआ है। ऐसा बोला जा रहा है यहाँ पे किसके द्वारा?
बहुत सारे क्यूबन्स के द्वारा जिनके पास sizeable amount of convertible peso है। तो कुल मिला के यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो Convertible Pesos वाले हैं ना, उनको सीधे सीधे चार प्रतिशत का नुकसान हो रहा है। क्योंकि मान लीजिए उनके पास 25 यूनिट की चीज है, लेकिन उसको आप एक यूनिट के नुकसान पे बेच रहे हैं, वो लोग 24 ही मिल रहे हैं उनको, तो एक बटे पच्चीस का नुकसान हो गया तो कितना नुकसान हो गया? सीधे सीधे चार परसेंट का नुकसान हो गया। यानी अगर वहां पे किसी के पास एक करोड़ रुपए हैं तो सीधे सीधे चार करोड़ का उसका नुकसान खाया, चार लाख का नुकसान खाया, उसको केवल छियानवे लाख रुपए मिले। तो भाई जो लोग ऑलरेडी Convertible Pesos को होल्ड करके बैठे हैं उनको यहां पे नुकसान हो रहा है पैसे का, एज सिंपल एज that, जिसके चलते इकोनॉमी में एक निगेटिव सेंटिमेंट फैल रहा है। समझ गए? अब यहां पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये बोल रहे हैं कि अरे भाई क्यूबा में जो लोग काम करते थे उनको तो क्यूबन पैसों, क्यूबन पीसों में पेमेंट मिलती थी, उनको Convertible Pesos में थोड़ा ना पेमेंट मिलती थी। ऐसा नहीं है दोस्तों। क्यूबा में बहुत सारे ऐसे लोग थे जो टूरिज्म सेक्टर में इन्वॉल्व थे, जो कि बिजनेस सेक्टर में इन्वॉल्व थे, जो कि उस सेक्टर में इन्वॉल्व थे जहां पे चीजों को बाहर से इंडिया, वहां क्यूबा में इंपोर्ट किया जाता था। तो ऐसे केसेस में इन लोगों को जो पेमेंट मिलती थी सरकार से वो Convertible Pesos में मिलती थी। जो बिल्कुल ही क्यूबा का आम आदमी है उसको पेमेंट क्यूबन पीसों में मिलती थी। जो थोड़ा भी टूरिज्म में इन्वॉल्व था या फिर थोड़ी हाई एंड इंडस्ट्री में इन्वॉल्व था उसको पेमेंट Convertible Pesos में मिलती थी। और अब वो Convertible Pesos को जब क्यूबन पीसों में कन्वर्ट करेगा तो उसको सीधे सीधे चार प्रतिशत का नुकसान हो रहा है। ठीक है भाई, इसके चलते बहुत सारे जो लोग हैं वो अपनी जिंदगी भर की सेविंग पे चार परसेंट का नुकसान खाएंगे। और ये सब एक ऐसे समय पर हो रहा है जब वर्कर्स के पास ऑलरेडी पैसा नहीं है, जब सप्लाई साइड इन्फ्लेशन वहां पे ऑलरेडी आ चुका है, जो कि ऑब्वियस सी बात है क्यूबा के अंदर चीजों को इंपोर्ट करना आसान है नहीं। जब चीजों को इंपोर्ट करना आसान है नहीं तो उनकी रिक्वायरमेंट की चीजें बाहर के देशों से तो वहां पहुंची नहीं, और उनके देश में जो भी इनोवेशन हुआ वो चीजें बिकनी शुरू हुई। तो ऑलरेडी जो चीजों की अवेलेबिलिटी है वो कम है, और वो अवेलेबिलिटी कम होने की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। अब आप क्या कर रहे हो? अब आप ये कर रहे हो कि भाई लोगों की जेब में और पैसा कम कर रहे हो, ठीक है ना। आप Convertible Pesos को 24 पे कन्वर्ट करके ऑलरेडी उनको चार प्रतिशत का नुकसान दे रहे हो, वो कैसे दे रहे हो वो मैंने आपको बता दिया। उसके साथ साथ ये जो Convertible Pesos था, इनकी ज्यादातर होल्डिंग्स कौन पकड़ के रखता था? जो बिजनेसेस हैं। बिजनेसेस क्या करते हैं? चीजों को बनाते हैं। अब आप समझिए बात को, जो बिजनेसेस ऑपरेट करते हैं क्यूबा में वो ज्यादातर सरकार के कंट्रोल के अंदर ही काम करते हैं, ठीक है। बट ये जो बिजनेसेस हैं यही सारी चीजें बनाते हैं, यही सारी इकोनॉमी में मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इनके पास था Convertible Pesos. अब अगर आपने Convertible Pesos एक पीसो पे आप केवल 24 क्यूबन पीसो दे रहे हो, जबकि उसकी वैल्यू पहले 25 क्यूबन पीसो थी, तो इन बिजनेस को भी चार परसेंट का नुकसान है। ये भी अनप्रॉफिटेबल होंगे, ये भी ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे, ये ज्यादा प्रोडक्शन नहीं करेंगे डोमेस्टिक, तो और चीजों की अवेलेबिलिटी कम होगी मार्केट में कोई क्यूबा के, और और चीजों की अवेलेबिलिटी कम होगी और इन्फ्लेशन बढ़ेगा। तो ये भी कारण है इन्फ्लेशन बढ़ने का। समझ गए आपको? बहुत सारी चीजों से ये चीजें कनेक्टेड हैं। उसके बाद अब सरकार ने एक अनाउंसमेंट और किया है। सरकार ने यह बोला है कि भाई क्यूबन पीसोस के जो रेट है वो डेली बदलेंगे। यानी कि अभी के लिए सरकार ने बोला कि भाई एक Convertible Pesos बे आपको 24 क्यूबन पीसो मिलेंगे। तो आप कह सकते हो कि एक Convertible Pesos अगर एक यूएस डॉलर के बराबर था तो एक यूएस डॉलर बराबर 24 पीसो, तो एक पीसो बराबर हो गया पॉइंट जीरो चार दो यूएस डॉलर। अब एक यूएस डॉलर के बराबर कितने क्यूबन पीसो होंगे ये डेली के बेसिस पे वेरी करेगा, और जब डेली के बेसिस पे वेरी करेगा तो वॉलेटिलिटी आएगी मार्केट में। क्यूबा एक ऐसा देश है जो कि इकोनॉमिकली पूरी दुनिया से नहीं जुड़ा है, वो काफी हद तक आइसोलेटेड रहा है thanks to socialist party of their government and thanks to the embargo and sanctions imposed by USA. उसके चलते जो वॉलेटिलिटी है क्यूबन मार्केट में वो ज्यादा आएगी, क्योंकि अब वहां के लोगों को लग रहा है कि भाई पहले तो आपने Convertible Pesos खत्म कर दिया, Convertible Pesos खत्म करके आपने हमको कम पैसे वापस किए, उसके बाद आप बोल रहे हो कि Cuban peso to US dollar के जो एक्सचेंज रेट हैं वो रोज बदलेंगे, तो मार्केट में स्पेकुलेशन बहुत हो रहा है। इस स्पेकुलेशन में क्यूबन सरकार ने एक एश्योरेंस दी है। क्यूबन सरकार ने बोला कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, जो गवर्नमेंट वर्कर्स हैं, उनकी सैलरीज और हम पेंशन्स इन्फ्लेशन के हिसाब से बढ़ा के देंगे। ये बात क्यूबन सरकार ने बोली है। तो क्यूबा की सरकार बोल रही है कि जो गवर्नमेंट सैलरीज और पेंशन्स हैं उनको इन्फ्लेशन एडजस्ट करके पैसे दिए जाएंगे, लेकिन हर कोई थोड़ा गवर्नमेंट सर्वेंट है भाई, बहुत सारे लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, उनके हक का क्या, वो तो सफर करेंगे ना। क्या उनको सरकार सब कुछ इन्फ्लेशन से एडजस्ट करके देने की बात कर रही है? नहीं, उनको तो प्राइवेट सेक्टर से नौकरी मिलनी है, और प्राइवेट सेक्टर के पास Convertible Pesos था, Convertible Pesos को आपने डिवैल्यू कर दिया तो उनका तो नुकसान हो गया ना। बट यहाँ पे Cuban president Miguel Diaz Canel ने बोला है कि भाई ये कुछ ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन है जो हमें करने ही है अपने इकोनॉमिक और सोशल मॉडल में। कहीं ना कहीं Cuban president Miguel Diaz Canel की बात सही है, आपको अपनी इकोनॉमी को ग्लोबल इकोनॉमी के साथ लिंक करना पड़ेगा, नहीं तो आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे। लेकिन ये जो लिंकिंग का प्रोसेस हो रहा है ना, ये कैसे समय पे हो रहा है जब ऑलरेडी क्यूबा के ऊपर इकोनॉमिक एम्बार्गो लगा हुआ है यूएसए का, और क्यूबा में कोविड नाइनटीन चलते काफी प्रॉब्लम्स है। तो ओवरऑल ये जो समय निकल रहा है आपके क्यूबन्स के लिए काफी मुश्किल हो रहा है। हो सकता है कि आगे आने वाले समय में क्यूबा में जो एवरीडे गुड्स के दाम है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएं। क्यूबा एक ऑल वेदर अलाई है वेनेजुएला। वेनेजुएला ने हमेशा मुसीबत में क्यूबा की मदद की है, बट वेनेजुएला की खुद ही हालत खराब है, वहां पे खुद इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, वहां पे भी यूएस के सैंक्शंस लगे हुए हैं। और इसमें एक और अनाउंसमेंट आया क्यूबा की गवर्नमेंट की तरफ से। क्यूबा की गवर्नमेंट ने बोला है कि अब जो लोग भी क्यूबा के अंदर आ रहे हैं उनको एक निगेटिव कोविड नाइनटीन टेस्ट देना है। तो पहले जो लोग टूरिज्म के लिए क्यूबा के अंदर आते थे अब वो भी आने कम हो जाएंगे, इंटरनेशनल ट्रैवल कम हो जाएगा, तो और वहां पे कमाई जानी बंद हो जाएगी। तो अब क्यूबन्स क्या कर सकते हैं, जो वो हमेशा से कर रहे थे कि भाई टफ इकोनॉमिक कंडीशंस झेलें, जहां हो सके इनोवेट करें, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमी से तो वो खुद को आइसोलेट कर भी रहे हैं और यूएस पूरी कोशिश कर रहा है कि वो आइसोलेटेड रहे। अभी जब आपकी इकोनॉमी इतनी खराब है तो कोविड नाइनटीन निगेटिव टेस्ट रखने की क्या जरूरत थी, प्रॉब्लम तो होगी ना। तो ये था भाई क्यूबन इकोनॉमिक क्राइसिस, क्यूबा का एक करेंसी को हटा देना। I hope आपको काफी कुछ सीखने को मिला हो। Thank you for watching friends, thank you for your patience, have a great day, goodbye.